नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study GK पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बहुत ही बड़ा अपडेट देने वाला हूं कि जो टॉपिक है भारत के रामसर स्थल, इस टॉपिक में बहुत ही बड़ा अपडेट आया है अगस्त 2024 में। आपको बताना चाहता हूं कि अगस्त 2024 में तीन नए रामसर स्थल जोड़े गए हैं और इसी हिसाब से अगर हम बात करें कि 2024 में कुल कितने नए रामसर स्थल जोड़े गए, टोटल मिला के दस। इस हिसाब से जो भारत के रामसर स्थल है ना आज की डेट में, यानी कि अगस्त दो हज़ार चौबीस तक, वो पचासी हो गए हैं। तो फ्रेंड्स, आज आपको मैं ये पूरा कंप्लीट टॉपिक पढ़ाने वाला हूँ। अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हो, आपको एग्जाम में इस वीडियो से बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं मिलने वाला। बहुत ही बेस्ट कंटेंट मैंने इस वीडियो में रखा और एक कंप्लीट टॉपिक है आपके लिए। अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हो, आपको किसी और सोर्स पर, किसी और वीडियो पर डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, मैं आपको रामसर स्थल क्या होता है और रामसर स्थल से जुड़े हुए जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं वो आपको बता देता हूँ। ठीक है, रामसर स्थल क्या होता है उससे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि आर्द्र भूमि यानी कि वेटलैंड क्या होता है। आर्द्र भूमि ऐसा भूभाग होता है जहाँ के पारितंत्र का बड़ा हिस्सा स्थायी रूप से या प्रतिवर्ष किसी मौसम में जल से संतृप्त हो या उसमें डूबा रहे, ऐसे क्षेत्रों में जलीय पौधों का बाहुल्य रहता है और यही आर्द्र भूमियों को परिभाषित करता है। I hope आपको ये पता लग गया आर्द्र भूमि क्या होता है। आगे अगर हम देखें, जैव विविधता की दृष्टि से आर्द्र भूमियाँ अत्यंत संवेदनशील होती है क्योंकि विशेष प्रकार की वनस्पति वह अन्य जीव ही आर्द्र भूमि पर उगने और फलने फूलने के लिए। आगे अगर हम समझें, यह जल एवं स्थल के मध्य का संक्रमण होता है। इनमें दलदल, नदियाँ, झीलें, डेल्टा, बाढ़ के मैदान, चावल के खेत, समुद्री क्षेत्र, तालाब और जलाशय आदि शामिल होते हैं। अब हम ये देख लेते हैं रामसर स्थल के बारे में। रामसर स्थल की एक्चुअल डेफिनेशन क्या होती है। रामसर स्थल, जिसे कि हम ramsar site भी बोलते हैं, ramsar convention के तहत अंतर्राष्ट्रीय महत्व की एक आर्द्र भूमि है जिसे दो फरवरी उन्नीस सौ इकहत्तर में यूनेस्को द्वारा स्थापित एक अंतर सरकारी पर्यावरण संधि वेटलैंड्स पर कन्वेंशन के रूप में भी जाना जाता है और इसका नाम ईरान के रामसर शहर के नाम पर रखा गया है। भारत में यह एक फरवरी उन्नीस सौ बयासी को लागू हुआ था। उद्देश्य देख लेते हैं, आर्द्र भूमि का संरक्षण करना और प्राकृतिक संसाधनों के सतत उपयोग को बढ़ावा देना रामसर स्थल का मुख्य उद्देश्य होता है। अब मैं आपको फ्रेंड्स रामसर स्थल से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट यानी कि महत्वपूर्ण तथ्य बता देता हूँ। इसमें से आप डन मानिए, एक या दो क्वेश्चन ज़रूर आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ, भारत ने एक फरवरी उन्नीस सौ बयासी को ramsar convention पर हस्ताक्षर किए थे। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत ने ramsar convention पर हस्ताक्षर कब किए, तो आपका आंसर होगा एक फरवरी उन्नीस सौ बयासी को। इसी के साथ अगर हम आगे समझें, भारत में पचासी रामसर साइटें हैं सोलह अगस्त 2024 तक। ठीक है, भारत में कितने रामसर स्थल हो गए हैं? पहले बयासी थे, अगस्त 2024 में तीन और घोषित हुए तो पचासी हो गए।
पश्चिम बंगाल का सुंदरवन भारत का सबसे बड़ा रामसर स्थल है, ये फैक्ट आपको ध्यान रखना है। एग्जाम में आपसे डायरेक्टली पूछा जाएगा, बताओ भारत का सबसे बड़ा रामसर स्थल कौन सा है, आप बोलोगे सुंदरवन रामसर स्थल कहाँ पर है, पश्चिम बंगाल में है। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ जो हिमाचल प्रदेश का रेणुका रामसर स्थल है, भारत का सबसे छोटा रामसर स्थल है। भारत में सबसे अधिक रामसर साइटें कहाँ पर हैं, तमिलनाडु में है, कितनी हो गई हैं, अठारह हो गई हैं। इसके बाद उत्तर प्रदेश है दस साइट्स के साथ, ठीक है, सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, तमिलनाडु में, कितने, अठारह। चिल्का झील जो कि ओडिशा में है और केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान में है, को भारत के पहले रामसर स्थल के रूप में मान्यता दी गई थी। आगे अगर हम फैक्ट देखें, वर्तमान में दुनिया में 2500 से अधिक रामसर साइटें हैं। दुनिया की पहली रामसर साइट की पहचान 1974 में की गई थी, जो ऑस्ट्रेलिया के कोबर्ग प्रायद्वीप था। रामसर सूची का रखरखाव रामसर सम्मेलन के सचिवालय द्वारा किया जाता है, जो स्विट्ज़रलैंड के ग्लैंड में अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ यानी कि आईयूसीएन मुख्यालय में स्थित है। आगे मैं आपको बताऊं, 2 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय वेटलैंड दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि 2 फरवरी 1971 को ramsar convention पर हस्ताक्षर किए गए थे। आगे हम देख लेते हैं, भारत के पास टोटल मिला के पचासी और चीन के पास टोटल मिला के 82 रामसर स्थल हैं। मतलब भारत जो है थर्ड नंबर पे आता है, चाइना जो है फोर्थ नंबर पे आता है। पहले क्या था कि भारत और चाइना के पास ना बयासी आर्द्रभूमि हुआ करती थी, इस वजह से ये तीसरे नंबर पे हुआ करते थे। लेकिन भारत जो है अब चाइना से आगे निकल गया है, भारत के पास 85 हो गया है, इस वजह से ये थर्ड नंबर पे आ गया और चाइना के पास 82 है जो कि है फोर्थ नंबर पर। आगे मैं आपको समझाना चाहता हूँ, यूनाइटेड किंगडम 175 रामसर स्थलों के साथ दुनिया में रामसर स्थलों की देशों की सूची में सबसे आगे है, जबकि मैक्सिको 144 रामसर स्थलों के साथ दूसरे स्थान पर है। पिछले 10 वर्षों में भारतीय रामसर स्थलों की संख्या 26 से बढ़कर 85 हो गई है, ये फैक्ट आपको ध्यान रखना है। तो चलिए आगे हम देखते हैं कि रामसर समझौता होता गया है। रामसर ईरान का एक शहर है जहां 2 फरवरी 1971 को आर्द्र भूमि के संरक्षण और स्थायी उपयोग के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। इस समझौते को रामसर समझौते के नाम से जाना जाता है। Ramsar convention Ramsar site wetlands है जिनका अंतर्राष्ट्रीय महत्व है। वेटलैंड्स के कन्वेंशन को ही ramsar convention कहा जाता है। उद्देश्य है, इसका मुख्य उद्देश्य पूरी दुनिया में महत्वपूर्ण वेटलैंड्स की सुरक्षा करना और यह सम्मेलन 21 दिसंबर 1975 में कार्रवाई में आया था। और फ्रेंड्स, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि 2024 में टोटल मिला के 10 नए रामसर स्थल शामिल हुए हैं, जिसमें कि अगस्त में ही, यानी कि जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उससे एक दिन पहले ही 3 रामसर स्थलों की घोषणा की गई है। तो ये 3 नए रामसर स्थल आपको पता होना चाहिए। पहला है नंजरायन पक्षी अभ्यारण्य। नंजरायन पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर है? ये तमिलनाडु में। आपसे एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जाएगा, बताओ जो नया रामसर स्थल शामिल हुआ है नंजरायन पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में है? तमिलनाडु में। उसके बाद जो दूसरा रामसर स्थल शामिल किया गया वो भी तमिलनाडु का ही है, काजुवेली पक्षी अभ्यारण्य। काजुवेली पक्षी अभ्यारण्य जो कि तमिलनाडु में है, ये भी नया रामसर स्थल शामिल किया गया है। तीसरा रामसर स्थल जो शामिल हुआ अगस्त 2024 में वो है तवा जलाशय, कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। आई होप आपको तीनों के तीनों नाम पता लग गए। नंजरायन पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर? तमिलनाडु में। काजुवेली पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर? तमिलनाडु में। तवा जलाशय कहाँ पर? मध्य प्रदेश में। ये तीन नए रामसर स्थल अगस्त 2024 में शामिल किए गए हैं। एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क करिए। और इससे कुछ महीने पहले यानी कि जून 2024 में दो नए रामसर स्थलों की भी घोषणा की गई थी, ठीक है, ये भी आपको पता होना चाहिए। ये था नागी पक्षी अभ्यारण्य, कहाँ पर है ये? नागी पक्षी अभ्यारण्य जो कि है बिहार में। दूसरा है नकटी पक्षी अभ्यारण्य, ये भी बिहार में। इन दोनों को नए रामसर स्थल की सूची में शामिल किया गया था जून 2024 में। इसके बाद है 2024 में ही फरवरी में पांच नए रामसर स्थल और शामिल हुए थे। वो था अंक समुद्र पक्षी संरक्षण रिजर्व, कहाँ पर? कर्नाटक में। उसके बाद है अघनाशिनी मोहाना, कर्नाटक में। उसके बाद है मगदी केरे संरक्षण रिजर्व, कहाँ पर? कर्नाटक में। कराईवेटी पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु में। लॉन्गवुड शोला रिजर्व वन तमिलनाडु में। ये पांच रामसर स्थल हैं जो कि फरवरी 2024 में शामिल किए गए थे रामसर की सूची में। और फ्रेंड्स मैं आपको जो भारत के पचासी रामसर स्थल हैं ये स्टेट वाइज बताने वाला हूँ, ठीक है। किस राज्य में कितने रामसर स्थल हैं और रामसर स्थल का नाम क्या है, किस वर्ष उसे घोषित किया गया था, वो सब कुछ आपको बताने वाला हूँ। और लास्ट में जो मैं आपको एमसीक्यू करवाने वाला हूँ ना, तो उसका वो भी आप ज़रूर देखना, उससे आपको क्या होगा, पूरा का पूरा रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। इसलिए पूरा वीडियो आप ज़रूर देखना, बहुत ज़्यादा आपको हेल्प मिलने वाली है। और ये वीडियो आप सभी के लिए कंप्लीट है, मतलब इससे बाहर कुछ नहीं आएगा आपके एग्जाम में, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे बिहार राज्य की। देखिए फ्रेंड्स, बिहार आपके सामने लोकेशन ये है इंडिया के मैप पे, ये हमारा प्यारा भारत है, यहाँ पे बिहार है और बिहार राज्य में तीन रामसर स्थल हैं। पहले हम बात करते हैं काबरताल झील की। रामसर स्थल बिहार में है, 2020 में इसे घोषित किया गया था। उसके बाद दूसरा है नागी पक्षी अभ्यारण्य, 2024 में इसको घोषित किया गया है, बिहार राज्य में है। तीसरा है नकटी पक्षी अभ्यारण्य, इसे भी 2024 में घोषित किया गया है, बिहार राज्य में है। अगला हम राज्य की बात करेंगे ओडिशा राज्य की। अगर हम बात करें ओडिशा राज्य की, यहाँ पे आप ये देखिए हमारे प्यारे भारत पे ओडिशा राज्य यहाँ पर है। ओडिशा राज्य में छः रामसर स्थल हैं, चिल्का झील, उसके बाद है भीतरकनिका मैंग्रोव, सतकोसिया गॉर्ज, टम्पारा झील, हीराकुंड रिजर्व, अनसुपा झील। ये छः के छः कहाँ पर है? ओडिशा राज्य में। चिल्का झील, भीतरकनिका मैंग्रोव, सतकोसिया गॉर्ज, टम्पारा झील, हीराकुंड रिजर्व और अनसुपा झील। नेक्स्ट हम बात करेंगे पंजाब राज्य की। ये हमारा प्यारा भारत है और यहाँ पे आप देखिए पंजाब राज्य। पंजाब राज्य में छः हैं रामसर स्थल। हरिके झील काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कंजली झील, रोपड़ आर्द्रभूमि, केशोपुर मियानी कम्युनिटी रिजर्व, नांगल वन्य जीव अभ्यारण्य और व्यास संरक्षण रिजर्व। ये सभी के सभी कहाँ पर हैं? पंजाब में।
तो चलिए अभी हम नेक्स्ट देखते हैं केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर। वुलर झील रामसर स्थल जम्मू कश्मीर में है, होकेरा आर्द्रभूमि, उसके बाद है सुरिनसर और मानसर झील, उसके बाद है Haigam wetland conservation reserve, Shawlbuk wetland conservation reserve. ये पांच के पांच हैं जम्मू कश्मीर में। फिर से बता देता हूँ, वुलर झील, होकेरा आर्द्रभूमि, सुरिनसर और मानसर झील, हाईगम वेटलैंड कंजर्वेशन रिजर्व और Shawlbuk wetland conservation reserve. Next है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में है तीन रामसर स्थल, ठीक है। ये हिमाचल प्रदेश की लोकेशन देखिए, पोंग बांध झील, उसके बाद है चंदेरीटल आर्द्रभूमि, रेणुका आर्द्रभूमि। ये तीन के तीन कहाँ पर हैं? हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट राज्य आता है केरल। ये देखिए केरल राज्य हमारे प्यारे भारत पे। प्यारे केरल राज्य में तीन है रामसर स्थल, अष्टमुडी झील, उसके बाद है सस्थम कोटा झील, वेम्बनाड कोल आर्द्रभूमि क्षेत्र। तीन रामसर स्थल केरल में है। साथ साथ में मैं आपको ना किस वर्ष इनको रामसर स्थल घोषित किया गया था वो मैं यहाँ पे आपके सामने लिख रहा हूँ, आपको नोट्स में ज़रूर मेंशन कर लेना, किसी किसी एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। अगर आप स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो वहाँ पे तो उसके लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट राज्य करवाने से पहले आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि आपके Ravi Sir का जो करंट अफेयर का चैनल है वो आ चुका है, current affairs बाय रवि। यहाँ पे डेली करंट अफेयर की आप क्लास ले सकते हो। बेस्ट क्वालिटी का करंट अफेयर पढ़ाया जाता है हर दिन। मोस्ट इंपॉर्टेंट पंद्रह क्वेश्चन कराए जाते हैं। मतलब अगर आप किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हो ना, current affairs के क्वेश्चन हम उसी तरीके से डिज़ाइन करते हैं जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो डेली सुबह पाँच बजे क्लास आती है current affairs by Ravi YouTube channel पर। तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट जो हमारे पास केंद्र शासित प्रदेश आया है वो लद्दाख आया है। लद्दाख में है दो रामसर स्थल, कौन कौन से? तसो मोरोरी झील, तसोकर आर्द्रभूमि क्षेत्र। ये दो रामसर स्थल कहाँ पर हैं? लद्दाख में। अगला हमारे पास राज्य आ गया है मध्य प्रदेश राज्य है, पांच रामसर स्थल है यहाँ पे, भोज आर्द्रभूमि, साख्य सागर, उसके बाद है शिरपुर आर्द्रभूमि, यशवंत सागर, तवा जलाशय। ये सभी के सभी कहाँ पर हैं? मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट हमारे पास है तमिलनाडु। आपको बताना चाहता हूँ तमिलनाडु में ना अठारह रामसर स्थल हैं। ये देखिए तमिलनाडु की लोकेशन आप, तो अठारह जो रामसर स्थल हैं वो देख लेते हैं। नंजरायन पक्षी अभ्यारण्य 2024 में से रामसर स्थल घोषित किया गया था। उसके बाद है काजूवेली पक्षी अभ्यारण्य, कराईवेट्टी पक्षी अभ्यारण्य, लॉन्गवुड शोला रिजर्व वन, उसके बाद है करीकिली पक्षी अभ्यारण्य, उसके बाद है Pallikaranai marsh reserve forest, Pichavaram mangrove, उसके बाद है कुंथनकुलम पक्षी अभ्यारण्य, मन्नार की खाड़ी समुद्री बायोस्फीयर रिजर्व, उसके बाद है उदयमार्थपुरम पक्षी अभ्यारण्य। उसके बाद हम नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे आप नंबरिंग थोड़ी ठीक कर लीजिए, टोटल मिला के अठारह है, ठीक है। तो उसके बाद है वेदांथंगल पक्षी अभ्यारण्य, वेलोड पक्षी अभ्यारण्य, वेम्बनूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स, चित्रांगुडी पक्षी अभ्यारण्य, सुचिंद्रम थेडूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स, वडुवूर पक्षी अभ्यारण्य, कांजीरुंकुलम पक्षी अभ्यारण्य, पॉइंट कैलीमेरे वन्यजीव और पक्षी अभ्यारण्य, ये अठारह के अठारह है तमिलनाडु में। नेक्स्ट है हमारे पास मिजोरम। मिजोरम में है एक रामसर स्थल, कौन सा? पाला आर्द्रभूमि, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारे पास कर्नाटक राज्य। कर्नाटक राज्य में चार हैं रामसर स्थल, ये कर्नाटक देखिए आप, तो चारों के रामसर स्थल के नाम देख लेते हैं। अंक समुद्र पक्षी संरक्षण रिजर्व काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। उसके बाद है अघनाशिनी मोहाना, मगदी केरे संरक्षण रिजर्व, रंगनाथ रंगनाथितु वी एस, ये सभी के सभी कर्नाटक में हैं। नेक्स्ट है राम राजस्थान के रामसर स्थल देख लेते हैं, दो हैं यहाँ पे, कौन कौन से? केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, सांभर झील, ये सभी के सभी है राजस्थान में। नेक्स्ट राज्य आ जाता है मणिपुर। मणिपुर में है लोकटक झील, ठीक है, ये मणिपुर देखिए, यहाँ पे एक ही रामसर स्थल है जिसका नाम है लोकटक झील। अब हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश राज्य की। उत्तर प्रदेश राज्य में दस रामसर स्थल हैं। ऊपरी गंगा नदी, नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य, सांडी पक्षी अभ्यारण्य, समसपुर पक्षी अभ्यारण्य, समन पक्षी अभ्यारण्य, पार्वती अर्गा पक्षी अभ्यारण्य, सरसई नावर झील, सुर सरोवर झील, हैदरपुर वेटलैंड, बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य। बात करते हैं पश्चिम बंगाल की। पश्चिम बंगाल में है दो रामसर स्थल, पूर्व कोलकाता आर्द्रभूमि, सुंदरबन डेल्टा क्षेत्र, ये दोनों के दोनों कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट है हमारे पास आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में है एक रामसर स्थल, ठीक है, कितने? एक। इसकी लोकेशन मैं ठीक कर देता हूँ, आंध्र प्रदेश की लोकेशन यहाँ पे थोड़ी सी गलत आ रही है, तो ये है आंध्र प्रदेश आपके सामने, ठीक है। आंध्र प्रदेश में आपको बताना चाहता हूँ एक ही रामसर स्थल है और इस रामसर स्थल का नाम है कोलेरू झील। कौन सा? कोलेरू झील। आंध्र प्रदेश में कोलेरू झील रामसर स्थल है, एक ही है। नेक्स्ट है गुजरात राज्य। गुजरात राज्य में है टोटल मिला के चार रामसर स्थल। कौन से? नाल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य, वाधवाना आर्द्रभूमि क्षेत्र, थोल झील वन्यजीव अभ्यारण्य और उसके बाद है खजड़िया वन्यजीव अभ्यारण्य। ये चार रामसर स्थल कहाँ पे हैं? गुजरात में। नेक्स्ट हमारे पास आ गया हरियाणा। हरियाणा में है दो रामसर स्थल, कौन कौन से? सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान, उसके बाद है भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य। ये दो रामसर स्थल कहाँ पर है? हरियाणा में। बात करते हैं असम की। असम की लोकेशन ये देखिए आप, असम में एक रामसर स्थल है जिसका नाम है दीपोर बिल। नेक्स्ट बात कर लेते हैं महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में है तीन रामसर स्थल, नंदूर, मध्येश मध्यमेश्वर, लोनार झील, ठाणे क्रीक। ये तीन रामसर स्थल है महाराष्ट्र में। बात करते हैं गोवा की। गोवा में है एक राष्ट्रीय उद्यान नंदा झील। नेक्स्ट है त्रिपुरा। त्रिपुरा में है एक रामसर स्थल रुद्र सागर झील। कौन सा? रुद्र सागर झील त्रिपुरा में है।
नेक्स्ट हमारे पास उत्तराखंड राज्य आता है। उत्तराखंड में है Asan conservation reserve. Asan conservation reserve कहाँ पर है? उत्तराखंड में। तो फ्रेंड्स जितने भी राज्यों के जो रामसर स्थल थे वो मैंने आपको करवा दिए। I hope आपको सभी के सभी जो रामसर स्थल हैं वो क्लियर हो गए होंगे। अब हम एमसीक्यू पार्ट पे आ जाते हैं, जो कि इस वीडियो का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट भी है। इससे क्या होगा कि आपको सब कुछ अच्छे से रिवाइज हो जाएगा जो मैंने आपको पढ़ाया है, उन्हीं में से ये क्वेश्चंस लिए गए हैं, ठीक है। और लास्ट में आपके लिए दो क्वेश्चन का टेस्ट भी है जिसका आंसर आपने मुझे कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो आपको कैसी लग रही है कॉमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी ज़रूर देना। आपके लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि आपके Ravi Sir की जो eBOOK की वेबसाइट है वो है W W W dot Ravi books P D F dot com. इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको लास्ट में दूंगा। यहाँ पे जो हमारी ग्यारह हज़ार जी के जी एस की जो ई बुकलेट है वो भी लॉन्च हो चुकी है, ठीक है। यहाँ से जाके आप बाय करके अपने एग्जाम की तैयारी को बहुत मजबूत बना सकते हो। साथ में current affairs की जो हमारी जनवरी से जुलाई तक की वो भी आपको यहीं पे मिल जाएगी, ठीक है। बाकी इन्फॉर्मेशन लास्ट में दूंगा आपको। तो चलिए हम एमसीक्यू स्टार्ट कर लेते हैं। और हमारा पहला क्वेश्चन है, अगस्त 2024 तक भारत में कुल कितने रामसर स्थल हैं? आंसर हो जाएगा 85, ठीक है। 85 रामसर स्थल हो गए हैं अगस्त 2024 तक भारत में। अगला क्वेश्चन, विश्व का पहला रामसर स्थल 1974 में किसे घोषित किया गया था? 1974 में विश्व का जो पहला रामसर स्थल था वो किसे घोषित किया गया था? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कोबोर प्रायद्वीप। कहाँ पर है ये? ऑस्ट्रेलिया में। अगला क्वेश्चन, सबसे ज़्यादा रामसर स्थल किस देश में है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यूनाइटेड किंगडम में सबसे ज़्यादा रामसर स्थल हैं। टॉप तीन देश देख लेते हैं। नंबर वन पे है यूनाइटेड किंगडम 175 के साथ, नंबर टू पे मैक्सिको, नंबर तीन पे हमारा प्यारा भारत, कितने? 85। नेक्स्ट है, विश्व आर्द्रभूमि दिवस यानी कि वर्ल्ड वेटलैंड्स डे 2024 कब मनाया गया? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 2 फरवरी को विश्व आर्द्रभूमि दिवस 2024 मनाया गया। यह दिवस पहली बार 1997 में मनाया गया था। विश्व आर्द्रभूमि दिवस 2024 की थीम है आर्द्रभूमि और मानव कल्याण, इंग्लिश में होगा वेटलैंड्स एंड ह्यूमन वेलबींग। अगला क्वेश्चन, भारत ramsar convention का हिस्सा कब बना था? एग्जाम में ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है, तो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, 1 फरवरी 1982 को भारत जो है ramsar convention का हिस्सा बना था। ramsar convention एक अंतर सरकारी संधि है जो डैश के संरक्षण के लिए रूपरेखा प्रदान करती है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जलमय भूमि। नेक्स्ट है, आर्द्रभूमि संरक्षण हेतु प्रथम सम्मेलन कहाँ पर हुआ था? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ईरान के शहर रामसर में। 1971 में ईरान का शहर जो रामसर है, यहाँ पर आर्द्रभूमि संरक्षण हेतु पहला सम्मेलन हुआ था। नेक्स्ट है, ramsar convention ने काम करना कब शुरू किया था? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, 21 दिसंबर 1975 को ramsar convention ने काम करना शुरू किया था। रामसर शहर किस देश में स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ईरान में स्थित है रामसर शहर।
नेक्स्ट है, विश्व के सबसे बड़े रामसर स्थल कौन से हैं? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। रियो निग्रो कहाँ पे है? ब्राज़ील में। गिरी तुम्बा मैन बॉम्बे कहाँ पर है? कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य में। क्वीन मॉड गल्फ कनाडा में है। ये तीन जो हैं विश्व के सबसे बड़े रामसर स्थल की सूची में आते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत का पहला रामसर स्थल 1981 में किसे घोषित किया गया था? काफ़ी बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि जो भारत का पहला रामसर स्थल है ना, इसे कब घोषित किया गया? 1981 में। और किसे घोषित किया गया? एग्जाम में कई बार पूछा गया है। आंसर हो जाता है ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों। चिल्का झील ओडिशा में है, केवलादेव नेशनल पार्क राजस्थान में है। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे बड़ा रामसर स्थल कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सुंदरवन वेटलैंड कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल में भारत में सबसे बड़ा रामसर स्थल है। भारत में सबसे छोटा रामसर स्थल कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा option D Renuka wetland Himachal Pradesh में है। ये भारत का सबसे छोटा रामसर स्थल है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारत में वर्तमान में सबसे ज़्यादा रामसर स्थल किस राज्य में है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तमिलनाडु। वर्तमान में सबसे ज़्यादा रामसर स्थल है तमिलनाडु में। तमिलनाडु में कितने हैं? अठारह। उत्तर प्रदेश में कितने? दस। अगला क्वेश्चन, भोज आर्द्र भूमि जिसे भोजताल के नाम से भी जाना जाता है, भारत के किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन, रामसर स्थल चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ओडिशा। ओडिशा में स्थित है चिल्का झील रामसर स्थल। रामसर स्थल क्या है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमि। अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमि है रामसर स्थल। ईरानी शहर रामसर में आर्द्र भूमि पर कन्वेंशन को अपनाने की तारीख क्या है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दो फरवरी 1971। दो फरवरी 1971 जो है ये ईरानी शहर रामसर में आर्द्र भूमि पर कन्वेंशन को अपनाने की तारीख है। तसोकार आर्द्र भूमि को दिसंबर 2020 में ramsar site में शामिल किया गया था। ये निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लद्दाख। अगला क्वेश्चन, पोंग बांध झील भारत का एक रामसर स्थल है, यह किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हिमाचल प्रदेश में स्थित है पोंग बांध झील रामसर स्थल। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, ramsar convention निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आर्द्र भूमि से, यानी कि वेटलैंड से।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, विश्व का सबसे ऊंचा रामसर स्थल कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तसो मोरीरी। तसो मोरीरी जो है सबसे ऊंचा रामसर स्थल है, कहाँ पर है? लद्दाख में। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस वर्ष भारत में क्षेत्रीय कार्यों और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के माध्यम से सभी आर्द्रभूमि के संरक्षण और बुद्धिमान उपयोग को बढ़ावा देने के लिए रामसर सम्मेलन लागू हुआ? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 1982 में। तो फ्रेंड्स ये आपको मैंने पूरा का पूरा टॉपिक कंप्लीट करवा दिया भारत के रामसर स्थल और टॉपिक से जो भी इसका थ्योरी पार्ट था वो मैंने आपको समझाया, राज्य वाइज जितने भी रामसर स्थल थे वो सब कुछ मैंने पढ़ाया आपको आज की वीडियो में। आई होप आपके सारे के सारे जो कंसेप्ट थे, सारे के सारे डाउट थे वो क्लियर हो गए होंगे इस वीडियो में। और उसके बाद मैंने आपको एमसीक्यू भी पढ़ाया, ठीक है। और उसके बाद जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट थे रामसर स्थल से जुड़े हुए वो भी मैंने आपको करवाया आज की वीडियो में, ठीक है। तो फ्रेंड्स अब आपके लिए दो क्वेश्चन का टेस्ट आ गया है। और उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, हमारी ग्यारह हज़ार जी के जी एस की बुकलेट है, पार्ट वाइज हमने इसको लॉन्च करी हुई है। हमारी वेबसाइट है W W W dot Ravi books P D F dot com, यहाँ पे आपको मिल जाएगी। यहाँ से जाके आप बाय करके अपने एग्जाम की तैयारी को बहुत मजबूत बना सकते हो, ठीक है। लास्ट में इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ W W W dot Ravi books P D F dot com, बहुत ही इंपॉर्टेंट वेबसाइट है आपके लिए, सारा स्टडी मटेरियल यहाँ पे आपको मिल जाता है, ठीक है। दो क्वेश्चन का टेस्ट है, आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिए। पहला क्वेश्चन है, अगस्त 2024 तक भारत में कुल कितने रामसर स्थल हैं? चार ऑप्शन है आपके पास। दूसरा है आपके पास, सबसे ज़्यादा रामसर स्थल किस देश में है? दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने मुझे कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो आपको कैसी लगी आपने मुझे अपना फीडबैक भी ज़रूर देना है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी देते जाना कि वीडियो कैसी लगी है, अगला वीडियो आपको किस टॉपिक पे पढ़ना है मुझे आप ज़रूर बताना, ठीक है। डेली करंट अफेयर पढ़ने के लिए मैंने आपको बताया था current affairs by Ravi YouTube channel को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, current affairs by Ravi YouTube channel, ठीक है। और इसी के साथ आप मेरा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम है Ravi Study GK नाम से, Ravi Study GK नाम से है। यहाँ पे आपको डेली current affairs की जो शीट होती है वो बिल्कुल फ्री दी जाती है। डेली जीके बूस्टर का भी एक शीट आपको फ्री दिया जाता है यहाँ पर, ठीक है। Ravi Study GK टेलीग्राम को आप जरूर ज्वाइन करिए फ्री स्टडी मटेरियल के लिए, वीडियो नोटिफिकेशन के लिए, और भी कोई इंपॉर्टेंट अगर नोटिफिकेशन हो मैं टेलीग्राम पे अपडेट कर देता हूँ, ठीक है। मोबाइल ऐप इंस्टॉल कर लीजिए Ravi Study GK नाम से। जो आपको मैं ग्यारह हज़ार जी के जी एस की जो मैंने बुकलेट बताई वो आप मेरे एप्लीकेशन से भी बाय कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको सबसे इंपॉर्टेंट कि इसकी ना जल्दी हम वीडियो कोर्स भी लॉन्च करने वाले हैं ग्यारह हज़ार क्वेश्चन का, जिसमें कि हम आपको क्विक रिवीजन करवाएंगे एग्जाम से पहले, ठीक है। तो ये कोर्स भी आपको एप्लीकेशन पे मिल जाएगा Ravi Study GK पे। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.